जय स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar plant and planters में आप लोगों का स्वागत है। आज एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक हम लोगों ने डिस्कशन का रखा है। एंटी फंगल हम लोग सभी लोग काम में लेते हैं, जो भी लोग अडेनियम ग्रो करते हैं उन सबको जानकारी है कि एंटी फंगल जो है एक तरीके से अगर हम अडेनियम ग्रो करते हैं तो जितना फर्टिलाइज़र का नीड नहीं है अडेनियम को, उससे कहीं ज़्यादा जो है एंटी फंगल की रिक्वायरमेंट अडेनियम को रहती है, क्योंकि इसमें मेनली जो है फंगल डिजीज़ ज़्यादा आती हैं। तो एंटी फंगल के बारे में ही जो है आज का वीडियो हम लोगों ने प्लान किया है। टाइप्स ऑफ एंटी फंगल के बारे में पहले हम लोगों ने वीडियोस बनाए हैं और एंटी फंगल को हैंडल करते समय अपने को क्या सावधानी रखनी है और किस तरीके से अपने को यूज़ में लेना है, उसी के बारे में जो है आज का वीडियो हम लोगों ने प्लान किया है। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियोज़ आपको पसंद आते हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब के साथ में जो बेल आइकन है वो ज़रूर दबा दें, क्योंकि बेल आइकन से ही जो है हम लोग जब भी नया वीडियो बनाते हैं या जैसे हम संडे के संडे लाइव आते हैं लगभग ग्यारह बजे के करीब मॉर्निंग में, तो उसका जो है आपको नोटिफिकेशन आ जाए और आप जो है लाइव चैट में भी जुड़ पाएँ और अडेनियम के बारे में बातें कर पाएँ और आपके जो एक्सपीरियंसेस शेयर कर पाएँ। साथ ही साथ में जो है बाकी जो लोग जुड़ते हैं उनकी भी सलाह हम लोग या उन लोगों के जो सुझाव होते हैं वो भी हम समझ पाएँ, उन लोगों ने क्या कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए, ये सब हम लोग जो है डिस्कस करते हैं उसके अंदर। तो दोस्तों आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो एंटी फंगल के हम बात कर रहे थे, तो दोस्तों एंटी फंगल एज सच जैसे उस कंटेनर पे जो है लिखा रहता है कि उस पर येलो ट्रायंगल लगभग लगा हुआ रहता है। येलो में क्या होता है कि हाईली पॉइजनस वो नहीं है और ना ही बहुत ज़्यादा माइल्ड है वो। माइल्ड के ऊपर ग्रीन कलर का प्लस ऐसा ट्रायंगल जैसा आता है और जो माइल्ड होते हैं उस पर येलो कलर का आता है। तो एंटी फंगल जिस तरीके के अभी हैं मार्केट के अंदर, अपन लोग जो काम में लेते हैं कार्बन डाइजिम मैनकोजेब जो कॉम्बिनेशंस होती है, मेनली ब्लू कलर का जो आता है पाउडर, वो अपन काम में लेते हैं। पर अभी जैसे मैं लेके आया हूँ लेटेस्ट मेटेक्सिल मैनकोजेब, इसके अलावा मेटालेक्सिल जो है अलग से भी मिलता है, मैनकोजेब भी अलग से मिलता है, कार्बेंडाजिम भी अलग से मिलता है और इसके अलावा भी जो है टैबाकोनाजोल, सल्फ़र और बहुत से जो है सुपीरियर सॉल्ट्स जो हैं एंटी फंगल में अभी आए हुए हैं। सल्फ़र भी जो है एंटी फंगल की तरह काम करता है। तो हम जो है जिस तरीके से केमिकल फंगिसाइड्स का यूज़ करते हैं अपने अडेनियम के लिए, भले ही Root Rot से बचाने के लिए करते हों, भले ही अपन जो है पत्तों के ऊपर रॉट आने से, ब्रांचेस को रॉट आने से, स्प्रे के लिए या रिपोर्टिंग के टाइम पे डिप करने के लिए या रिपोर्टिंग के बाद में जो है फंगस नहीं आए अपने अडेनियम के रूट्स में उससे बचाने के लिए, या कट पार्ट के ऊपर अप्लाई भी अपन एंटी फंगल करते हैं। तो इन सबको जो है एक तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि अप्लाई करते टाइम अपने को जो है हाथ से अप्लाई नहीं करना है। नॉर्मली अपन जल्दीबाजी में क्या करते हैं, उंगली में लिया और उंगली में लेके ही जो है लगा देते हैं। उंगली में लेके अप्लाई करने से क्या है दोस्तों कि जैसा जो एंटी फंगल होता है उसमें कई बार जो है टच वाले प्लस सिस्टेमिक भी होते हैं। सिस्टेमिक मतलब वो अगर पत्ते पे स्प्रे करते हैं तो पत्ते के अंदर एब्जॉर्ब कर जाते हैं। ऐसे अपनी उंगली के अंदर भी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ये वाटरप्रूफ है और इसके अंदर आप कुछ भी अप्लाई करेंगे तो अंदर नहीं जाएगा। स्किन से भी जो है बहुत सारी दवाइयाँ एब्जॉर्ब डायरेक्टली हो जाती हैं, तो वो जो हैं बहुत सीरियस कई बार इफ़ेक्ट्स शो कर जाती हैं। जैसे मैं आपको जो अपनी जनरल मेडिसिन होती हैं जो अपन बुखार के लिए लेते हैं या और चीज़ों के लिए लेते हैं, मैं आपको बताऊं कि बहुत से लोग जो हैं वो बी कॉम्प्लेक्स के लिए भी सेंसिटिव होते हैं। मतलब बी कॉम्प्लेक्स सिंपल अपन तो बोलते हैं जी मल्टीविटामिन है, मगर उसके ऊपर भी जो है ना उन लोगों को बहुत सारे कई बार जो है बॉडी के ऊपर रिएक्शन शो कर जाता है बी कॉम्प्लेक्स। ऐसे जैसे पैरासीटामोल बहुत कॉमन सी दवाई है, बहुत से लोग बुखार में खाते हैं, तो पैरासीटामोल से भी बहुत लोगों को एलर्जी होती है। <clears throat> यहाँ तक कि अपन बात करें तो एंटी एलर्जिक दवाइयों से भी काफ़ी लोगों को एलर्जी होती है। तो बॉडी टू बॉडी जो है बहुत सेंसिटिव होती हैं कई बॉडीज़, और आप जो है मिस हैंडल अगर करेंगे एंटी फंगल को तो आपको जो है सीरियस कई बार जो है स्किन रैशेज़ या स्किन में इरिटेशन या जो है कोई भी जो है नेगेटिव इफेक्ट बॉडी के ऊपर एंटी फंगल ला सकता है। और इसके अलावा जैसे अभी मौसम चल रहा है तो लगभग मैं भी जो है डेली बेसिस पे ही जो है एंटी फंगल को यूज़ कर रहा हूँ। एंटी फंगल को यूज़ करते टाइम जो है कंपनीज़ जो हैं जो मैन्युफैक्चर करती हैं उनके काफ़ी सारी जो हैं सेफ्टी प्रिकॉशंस होते हैं जो हम लोग नहीं समझ पाते। जैसे जब भी हैंडल करें तो मुंह के ऊपर मास्क लगा के हैंडल करें, आंखों पे चश्मा लगा के हैंडल करें, हाथों में ग्लव्स पहन के हैंडल करें, यूज़ करने के बाद जो है अच्छी तरह साबुन से हाथ धोएं और अच्छे से जो है सुखाएं हाथों को धोने के बाद में, और बढ़िया साबुन से रगड़ रगड़ के अपने को दो तीन बार धोना होता है। मगर हम क्या करते हैं, जल्दीबाजी में लगाया और यूज़ लिया और ऐसे ही सिंपल पानी से हाथ धोया और बस अपने कामों में लग गए। तो हैंडल करते टाइम बहुत ध्यान रखना है। इसके अलावा मैंने एक और चीज़ नोटिस करी जो आपको ध्यान रखनी है कि कभी भी जो है, जैसे मेरा भी मैं आपको बताऊं कि मैंने इस टाइप की बॉटल के अंदर एंटी फंगल पाउडर जो है भर के रखा हुआ है। ये जो अपना मेटाक्सिल मैनकोजेब है इसके अंदर, और पहले जो है मैनकोजेब जो आता अभी ये मैं थोड़ा सा लेटेस्ट आया है बोले, और इसके रिजल्ट जो है उससे थोड़े से सुपीरियर आते हैं, तो ये मैं लेके आया हूँ। तो इसको एक तो क्या लंबी बॉटल में अपने को कभी नहीं डालना, जैसे मैंने ये डाला हुआ है। हमेशा जो है इस टाइप की बॉटल में आप डालें, इस टाइप के कंटेनर में डालें जिसमें जो है एक तो ये एयर टाइट हो, ऐसा नहीं कि अंदर जो है मॉइस्चर इसके अंदर जाए। दूसरा बहुत जो है गहरा नहीं हो कंटेनर। गहरा क्यों नहीं होना चाहिए कंटेनर जिसमें भी एंटी फंगल बने, क्योंकि जब भी मैंने देखा कि हम निकालते हैं इसको यूँ करके तो ये झटके के साथ में यूँ बल्क में निकलता है यूँ, और निकलने के साथ में जो है उड़ता है और उड़ने की वजह से जो है बहुत बार हमारे सांस में भी जाएगा, अपनी स्किन के ऊपर भी चिपकेगा और ये जो है सीरियस इफ़ेक्ट कॉज कर सकता है, सीरियस स्किन डिजीज़ कॉज कर सकता है। कोई भी जो भले ये fungicide है पर आपको जो है सीरियस हेल्थ इशू कॉज कर सकता है। तो हमेशा यूज़ करते टाइम ऐसा कंटेनर लें जिसमें से निकालना बहुत आसान हो। जैसे हम लोग जो है इसमें अभी आपको शिफ्ट करके दिखा रहा हूँ, तो इसके अंदर हमने जैसे शिफ्ट कर दिया है इसको, और शिफ्ट इससे क्या फ़ायदा होगा मैं आपको ये देखिए, जैसे अभी धुआं सा निकल रहा है तो इसको जो है ये धुआं सा भी जो है इस आपके लिए स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो जाता है। मेरे को अभी भी जो है इसको यूज़ करते टाइम मास्क लगाना चाहिए और फिर इसको जो है यूज़ में लेना चाहिए। अब जैसे इस टाइप के कंटेनर में क्या फ़ायदा होगा, एक तो इसको निकालना इजी रहता है, ये ऊपर ही पड़ा हुआ है बिल्कुल, ऐसा नहीं कि बहुत ऐसे ऐसे हिलाने के बाद में जो है एंटी फंगल आपका बाहर आए। दूसरा इसमें क्या है, स्पून यूज़ कीजिए। स्पून लिया, छोटा स्पून ले लीजिए कोई भी प्लास्टिक का, उससे धीरे से निकाला और काम में ले लिया, और फिर उसको बाद में जो है टाइट करके एकदम ढक्कन को और इसको छायादार जगह पे अपने को स्टोर करना है। देखिए हो सकता है आपको एक दो बार यूज़ करने से जो है कोई ऐसा रिएक्शन नहीं हो रही हो, पर जिस तरीके से हम लोग रोज़ लगभग एक बार तो यूज़ कर ही रहे हैं एंटी फंगल को, क्योंकि कोई ना कोई प्लांट में पत्तियां रॉट हैं, किसी में ब्रांच रॉट है, तो इन सब को जो हैंडल करने में जो है कई बार हमको रोज़ ही जो है एंटी फंगल उस पर अप्लाई करना पड़ता है, किसी में घोल के डालना है, किसी पे स्प्रे करना है। तो छोटी छोटी बातों का हम ध्यान रखेंगे तो आपको जो है होने वाली जो असुविधा है एंटी फंगल की वजह से, उससे आप जो है अपने आप को बचा पाएंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। Akshar plant and planters आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।